दोस्तों, अपने स्क्रीन पर इस समय जो आप देख रहे हैं वो Saggitarius A स्टार नाम के ब्लैक होल की पहली रियल इमेज है। अगर आप नहीं जानते तो Saggitarius A स्टार एक सुपर मैसिव ब्लैक होल है जो हमारे अपने मिल्की वे गैलेक्सी के सेंटर में मौजूद है। ये तस्वीर इवेंट होराइजन टेलीस्कोप कोलैबोरेशन के द्वारा खींचा गया है। इस महीने के बारह तारीख यानी कि बारह मई दो हज़ार बाईस को उन्होंने पूरी दुनिया के सामने इसे रिवील किया।
When I entered the field of radio astronomy as a student, I was told about this enigma, this mysterious radio source Sagittarius star at the heart of our galaxy. It's very exciting here today to show you this best ever image of that enigma Sagittarius star.
अब तक के मानव इतिहास में ये केवल दूसरा मौका है जब हमने किसी ब्लैक होल की असली तस्वीर खींची है। इससे पहले साल दो हज़ार उन्नीस में हमने एम सत्तासी नाम के गैलेक्सी के सेंटर में मौजूद ब्लैक होल की असली तस्वीर खींचने में सफलता हासिल की थी। ब्लैक होल की इस पहली तस्वीर को भी इवेंट होराइजन टेलीस्कोप कोलैबोरेशन ने ही खींचा था। अब आप में से कई लोग ये सोचेंगे कि कोई ब्लैक होल्स की तस्वीर आखिर कैसे खींच सकता है, क्योंकि एक ब्लैक होल न तो खुद किसी तरह का लाइट एमिट करता है और न ही लाइट वहां से होकर वापस आ सकता है। आज के इस एपिसोड में हम न सिर्फ इस सवाल का उत्तर जानेंगे बल्कि ये भी जानेंगे कि हमने अपने मिल्की वे गैलेक्सी के सेंटर में मौजूद ब्लैक होल की तस्वीर आखिर कैसे ली, इसमें हमें किस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ा और यह तस्वीर हमें क्या बतलाती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड। दोस्तों, आपको याद होगा कि हमारे द्वारा खींचा गया किसी ब्लैक होल का पहला इमेज था एम सत्तासी स्टार नाम के एक ब्लैक होल का, जिसे साल दो हज़ार उन्नीस में रिवील किया गया था। ये ब्लैक होल हमसे लगभग तिरपन दशमलव उनचास मिलियन लाइट ईयर्स की दूरी पर मौजूद था। वहीं अगर Sagittarius A star black hole की बात करें तो ये हमसे केवल पच्चीस हज़ार छह सौ चालीस लाइट ईयर्स की दूरी पर हमारे अपने मिल्की वे गैलेक्सी के सेंटर में मौजूद है। यानी कि एम सत्तासी स्टार की तुलना में Sagittarius A star black hole हमारी पृथ्वी से दो हज़ार गुना ज़्यादा नज़दीक है।
आप में से ज़्यादातर लोग अब ये सोचेंगे कि चूंकि ये ब्लैक होल हमारे ज़्यादा नज़दीक है, एम सत्तासी स्टार की तुलना में इसका इमेज कैप्चर करना हमारे लिए ज़्यादा आसान होगा, पर असल में ऐसा है नहीं। दरअसल वैज्ञानिकों ने भी ओरिजिनली यही प्लान किया था कि एम सत्तासी स्टार के इमेज से पहले वो Saggitarius A स्टार के इमेज को रिवील करेंगे, पर ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि उन्हें कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ा। पहली परेशानी की अगर बात करें तो वो है डस्ट एंड गैसेस। दरअसल हमारे गैलेक्सी के सेंटर और हमारे बीच डस्ट और गैसेस इतनी ज़्यादा मात्रा में मौजूद हैं कि विजिबल लाइट से हम उनके पार देख भी नहीं सकते। इन डस्ट और गैसेस के आगे देखने के लिए हमें इंफ्रारेड का इस्तेमाल करना पड़ता है। दूसरी परेशानी ये है कि एम सत्तासी स्टार की तुलना में Saggitarius A स्टार काफ़ी ज़्यादा छोटा है। M eighty seven star black hole की अगर बात करें तो ये लगभग बीस बिलियन मील तक फैला हुआ है, जो कि हमारे पूरे सोलर सिस्टम के साइज से भी कहीं ज़्यादा है। ये कितना बड़ा है इसका अंदाज़ा आप केवल इस बात से लगा सकते हैं कि लाइट की स्पीड से ट्रैवल करने वाले ऑब्जेक्ट्स को भी इसका एक चक्कर लगाने में कई दिन लग जाएंगे। वहीं अगर Saggitarius A स्टार की अगर बात करें तो आकार में ये एम सत्तासी स्टार से हज़ार गुना से भी कहीं ज़्यादा छोटा है। चूँकि ये इतना ज़्यादा छोटा है, लाइट को इसका पूरा चक्कर लगाने में केवल कुछ मिनट्स ही लगते हैं। किसी ब्लैक होल का चक्कर लगाने में लाइट को जितना ज़्यादा समय लगता है, हमारे लिए उसे ऑब्जर्व करना उतना ही ज़्यादा आसान होता है। ऐसा क्यों है ये हम इस वीडियो में आगे जानेंगे। दोस्तों, ब्लैक होल्स की बात हो और स्टीफन हॉकिंग का नाम ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन के कई साल ब्लैक होल्स के रहस्य को सुलझाने में बिता दिए। अपने रिसर्च को उन्होंने बेहद ही आसान भाषा में अपनी किताब a brief history of time के जरिए दुनिया के सामने रखा। ये किताब रियली बहुत अच्छी है, पर हर किसी को किताबें पढ़ना पसंद नहीं होता। ऐसे लोग हिंदी भाषा में इस किताब की समरी सुनकर ये जान सकते हैं कि स्टीफन हॉकिंग ने इसमें किस तरह की जानकारी दी है। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप KUKU F एम ऐप पर जाएं, क्योंकि इस ऐप पर इस किताब की समरी हिंदी भाषा में a brief history of time from big bang to black holes नाम से उपलब्ध है। अगर आप नहीं जानते तो KUKU F एम एक ऐसा ऐप है जिसके ऊपर हर तरह के टॉपिक से संबंधित ऑडियो बुक्स, बुक समरीज और कोर्सेज आपको हिंदी भाषा में आसानी से मिल जाते हैं। ये एक मेड इन इंडिया ऐप है जिसे चार पॉइंट पाँच से ज़्यादा की रेटिंग मिली है प्ले स्टोर पे। इस समय इस पे हज़ार घंटों से ज़्यादा का कंटेंट अवेलेबल है। दोस्तों, कहते हैं नॉलेज ही असली पावर होता है। ये ऐप आपको अनलिमिटेड नॉलेज गेन करने का मौका देती है। इसका इस्तेमाल करके आप finance, motivation, biographies, Bollywood, science, history, business और अन्य दूसरे विषयों के बारे में भी अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं।
आमतौर पर इस ऐप पे ईयरली सब्सक्रिप्शन के लिए आपको तीन सौ निन्यानवे रुपये देने पड़ते हैं, पर तेईस मई से लेकर इकतीस मई तक इस ऐप पर सुनो अनलिमिटेड नाम का एक ऑफर चल रहा है, जिसके कारण इस दौरान आप इसका ईयरली सब्सक्रिप्शन मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में पा सकते हैं। इसके लिए सब्सक्रिप्शन लेते समय बस आपको सुनो फिफ्टी कूपन कोड का इस्तेमाल करना होगा। तो इसका इस्तेमाल कीजिए और सुनिए thousands of audio books at the price of just one book. Kuku F M को डाउनलोड करने की लिंक और कूपन कोड दोनों मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, तो जाइए और इस ऐप को अभी इंस्टॉल कीजिए। चलिए वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। चलिए अब ये जानते हैं कि हमने Saggitarius A स्टार की तस्वीर आखिर ली कैसे। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने हमें दिखाया कि ग्रेविटी कुछ और नहीं बल्कि स्पेस टाइम का डिस्टॉर्शन है। उनके इक्वेशन से ये प्रेडिक्ट किया गया कि कोई ऑब्जेक्ट अगर काफ़ी छोटा और मैसिव हो तो वो इवेंट होराइजन में छुप सकता है। ऐसे ऑब्जेक्ट्स को एस्ट्रोनॉमर्स ने ब्लैक होल्स का नाम दिया, पर काफ़ी समय तक ब्लैक होल्स केवल थ्योरीज तक ही सीमित रहे। पर गुजरते समय के साथ एस्ट्रोनॉमर्स ने इनके अस्तित्व से पर्दा उठाने के लिए इन्हें डिटेक्ट करने की पहल शुरू की। वैज्ञानिकों ने थ्योराइज किया कि हर गैलेक्सी के सेंटर में एक सुपर मैसिव ब्लैक होल मौजूद होना चाहिए। अब ये उनकी थ्योरी सही थी या गलत, इसका हमें पता केवल ऑब्जर्वेशन से ही चल सकता था। एस्ट्रोनॉमर्स की टीम ने दो दशकों तक मिल्की वे के सेंट्रल रीजन की लगातार तस्वीरें ली। इन तस्वीरों से उन्होंने वहां मौजूद अट्ठाईस तारों के मोशन को लगातार ट्रैक किया। अपने ऑब्जर्वेशन में उन्होंने पाया कि ये तारे रैंडमली मूव करने के बजाय किसी मैसिव सेंट्रल ऑब्जेक्ट का चक्कर लगा रहे थे। अजीब बात ये थी कि जिस सेंट्रल ऑब्जेक्ट का ये चक्कर लगा रहे थे वो कंप्लीटली अनसीन था, यानी कि वो सेंट्रल ऑब्जेक्ट हमें दिखाई नहीं दे रहा था। वैज्ञानिकों को अंदेशा लग गया था कि ये ऑब्जेक्ट एक ब्लैक होल हो सकता है, पर वो श्योर नहीं थे, इसलिए उन्होंने अपने ऑब्जर्वेशन को जारी रखा। फिजिक्स की खूबसूरती ये है कि चक्कर लगाने वाले ऑब्जेक्ट्स के मोशन से हम उनके सेंट्रल ऑब्जेक्ट के मास का पता लगा सकते हैं। हमने जब कैलकुलेट किया तो पाया कि हमें दिखाई न देने वाले इस सेंट्रल ऑब्जेक्ट का मास हमारे सूर्य के मास से लगभग चार मिलियन गुना ज़्यादा होना चाहिए और ये मास एकदम छोटे से वॉल्यूम में फिट होना चाहिए। ये एक ब्लैक होल के प्रॉपर्टीज से हूबहू मेल खा रहा था, इसलिए वैज्ञानिक इस नतीजे पर पहुंचे कि ये कुछ और नहीं बल्कि एक सुपर मैसिव ब्लैक होल ही है। ये कंफर्म होने के बाद कि हमारे गैलेक्सी के सेंटर में एक सुपर मैसिव ब्लैक होल मौजूद है, वैज्ञानिकों ने पहल की इसकी असली तस्वीर लेने की। पर किसी ब्लैक होल की तस्वीर आखिर कैसे ली जा सकती है? क्योंकि हम जानते हैं कि ब्लैक होल्स की ग्रेविटी इतनी ज़्यादा पावरफुल होती है कि खुद लाइट भी उनसे वापस होकर नहीं आ पाता।
आखिर इसी तरह तो ये पूरी तरह ब्लैक नज़र आते हैं, जिसके कारण इनका नाम ब्लैक होल पड़ा है। ये सच है कि केवल ब्लैक होल्स की सीधे तौर पर न ही तस्वीर खींची जा सकती है और न ही इन्हें डायरेक्टली ऑब्जर्व किया जा सकता है, क्योंकि ये कम्प्लीटली डार्क होते हैं और किसी तरह के लाइट भी एमिट नहीं करते। पर इनके अक्रीशन डिस्क से हमें इनका पता चलता है और इसके कारण ही हम इनकी तस्वीर ले पाते हैं। अब ये अक्रीशन डिस्क क्या होता है, आइए इसे समझते हैं। हम जानते हैं कि ब्लैक होल की ग्रेविटी इतनी ज़्यादा पावरफुल होती है कि ये अपने आसपास मौजूद हर तरह के ऑब्जेक्ट को अपनी ओर खींच लेता है, पर ये ऑब्जेक्ट सीधे ब्लैक होल्स के अंदर नहीं समा जाते। सबसे पहले ब्लैक होल्स की ग्रेविटी के कारण ये ऑब्जेक्ट्स काफ़ी तेज़ गति से ब्लैक होल्स का चक्कर लगाने लगते हैं। इस प्रक्रिया में ये ऑब्जेक्ट्स अपनी एनर्जी और एंगुलर मोमेंटम लूज करते जाते हैं और अंत में धीरे धीरे ब्लैक होल्स के अंदर समा जाते हैं। ब्लैक होल्स के अंदर समाने से पहले तेज़ गति से उसका चक्कर लगाने वाले ये गैसेस, डस्ट या दूसरे स्टेलर डिब्री एक डिस्क के आकार का शेप बनाते हैं। इसे ही हम अक्रीशन डिस्क कहते हैं। इसमें मौजूद पार्टिकल्स ब्लैक होल्स के पावरफुल ग्रेविटी के कारण काफ़ी तेज़ गति से ट्रैवल करने लगते हैं। इसके कारण ये वहाँ मौजूद दूसरे पार्टिकल्स से टकराते हैं, जिसके कारण हीट, एक्सरेज और गामा रेज प्रोड्यूस होता है। ज़बरदस्त हीट और रेडिएशन एमिट करने के कारण ये अक्रीशन डिस्क हमें काफ़ी चमकीला नज़र आता है। ब्लैक होल जितना ज़्यादा बड़ा होगा उसका अक्रीशन डिस्क भी उतना ही ज़्यादा विशाल होगा और जितना ज़्यादा विशाल ये अक्रीशन डिस्क होगा उतना ही ज़्यादा चमकीला ये हमें दिखाई देगा। साथ ही साथ ज़्यादा विशाल अक्रीशन डिस्क होने का मतलब ये है कि उसमें मौजूद मैटर को एक ब्लैक होल का चक्कर लगाने में उतना ही ज़्यादा समय लगेगा। इसलिए पृथ्वी से ऐसे ब्लैक होल्स को कुछ समय तक जब हम लगातार ऑब्जर्व करते हैं तो इनके अपीयरेंस में इनमें ज़्यादा चेंजेस नज़र नहीं आते, जिस कारण ऐसे ब्लैक होल्स को ऑब्जर्व करना हमारे लिए ज़्यादा आसान होता है। वहीं ब्लैक होल अगर छोटा हो तो इसके अक्रीशन डिस्क की चमक भी कम होती है और इसके अपीयरेंस में लगातार चेंजेस भी आते रहते हैं, जिसके कारण इन्हें ऑब्जर्व करना ज़्यादा मुश्किल होता है।
उम्मीद करता हूं कि अब तक आप समझ गए होंगे कि अक्रीशन डिस्क क्या होता है और छोटे ब्लैक होल्स को ऑब्जर्व करना ज़्यादा मुश्किल क्यों है। आइए अब ये जानते हैं कि वैज्ञानिक आखिर ब्लैक होल की तस्वीर खींचते कैसे हैं। ब्लैक होल्स हमसे कई लाइट ईयर्स की दूरी पर मौजूद होते हैं। पृथ्वी पर बैठकर हमसे इतने दूर मौजूद ऑब्जेक्ट की तस्वीर खींचना एक बेहद ही चैलेंजिंग काम होता है। अगर Saggitarius A स्टार की बात करें तो पृथ्वी से ये सत्ताईस हज़ार लाइट ईयर्स की दूरी पर मौजूद है। चांद पर मौजूद किसी डोनट को अगर पृथ्वी से देखें तो वो कितना छोटा दिखाई देगा, लगभग उतना ही छोटा हमें Saggitarius A स्टार भी दिखाई देता है। Saggitarius A स्टार की ये इमेज जो आप देख रहे हैं, इसे विजिबल लाइट से नहीं बल्कि एक पॉइंट तीन मिलीमीटर वेवलेंथ के रेडियो वेव्स की मदद से तैयार की गई है। ब्लैक होल्स को इस वेवलेंथ में ऑब्जर्व करने के दो कारण हैं। पहला कारण ये है कि एक मिलीमीटर के आसपास के वेवलेंथ के लाइट में अक्रीशन डिस्क में मौजूद हॉट गैसेज सबसे ज़्यादा ब्राइटली ग्लो करते हुए हमें नज़र आते हैं, और दूसरा कारण ये है कि इस वेवलेंथ के लाइट हमारे गैलेक्सी के सेंटर से पृथ्वी पर मौजूद हमारे टेलीस्कोप्स तक बिना किसी रोक टोक के पहुंच जाते हैं। जिस समय ये लाइट वेव्स ब्लैक होल्स के पास से निकलते हैं, ये पानी के रिपल्स की तरह सर्कुलर होते हैं, पर पृथ्वी तक पहुंचते पहुंचते ये प्लेन वेव्स बन जाते हैं। इस वेवलेंथ में एक ब्लैक होल की तस्वीर लेने के लिए पृथ्वी जितने बड़े टेलीस्कोप की ज़रूरत होती है। इस समय हम इतने कैपेबल नहीं हैं कि इस आकार का टेलीस्कोप बना सकें, इसलिए हम V L B I तकनीक का इस्तेमाल करके पृथ्वी जितने बड़े वर्चुअल टेलीस्कोप का इस्तेमाल करते हैं। V L B I का फुल फॉर्म होता है very long base line interferometry. इस तकनीक में पृथ्वी के अलग अलग हिस्सों में मौजूद अलग अलग टेलीस्कोप्स को एक साथ सिंक्रोनाइज करके हम उन्हें एक विशाल वर्चुअल टेलीस्कोप के रूप में इस्तेमाल करते हैं। नेटवर्क में मौजूद हर टेलीस्कोप ब्लैक होल से आ रहे रेडियो वेव्स को कलेक्ट करके उन्हें रिकॉर्ड कर लेते हैं। उसके बाद सभी टेलीस्कोप्स द्वारा कलेक्ट किए गए इंडिविजुअल डेटा को कंबाइन करके ब्लैक होल की इमेज तैयार की जाती है। हालांकि इस तकनीक के काम करने के लिए ज़रूरी है कि सभी टेलीस्कोप्स आपस में सिंक्रोनाइज्ड हों। ऐसा ज़रूरी क्यों है, इसे हम ऑप्टिकल टेलीस्कोप के उदाहरण से आसानी से समझ सकते हैं। मान लीजिए पृथ्वी पर मौजूद अलग अलग टेलीस्कोप्स को किसी तरह कंबाइन करके हम इसे एक विशाल पैराबोलिक मिरर में बदल देते हैं। ये मिरर कर्व्ड है ताकि वेव्स जब डिश में आए तो वो स्पेसिफिक एंगल्स पर बाउंस होकर एक साथ फोकस पर पहुंचे।
V L B I network में टेलीस्कोप्स जब आपस में सिंक्रोनाइज्ड होते हैं तो उनके रिकॉर्डिंग्स को बाद में परफेक्टली अलाइन किया जा सकता है, जैसे कि हमारे उदाहरण में ये मिरर ऑप्टिकल लाइट को कर रहा था। मिरर का सरफेस अगर स्टेबल ना हो, जैसे कि अगर ये वाइब्रेट कर रहा हो, तो रिफ्लेक्टेड लाइट रेज फोकस पर कभी भी प्रॉपरली कंबाइन नहीं हो पाएंगे। उसी तरह V L B I network में रिकॉर्डिंग अगर अनस्टेबल हो तो ये हमारे काम का नहीं रहेगा। स्टेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए V L B I network में एटॉमिक क्लॉक्स का इस्तेमाल किया जाता है। नेटवर्क में मौजूद हर टेलीस्कोप के द्वारा ऑब्जर्व किया गया डेटा इतना ज़्यादा होता है कि उसे इंटरनेट पर ट्रांसफ़र करना असंभव होता है, इसलिए उनके रिकॉर्डिंग्स को हार्ड डिस्क में स्टोर किया जाता है और बाद में उन्हें प्रोसेसिंग के लिए सेंट्रल फैसिलिटी में भेज दिया जाता है। वहाँ मौजूद सुपर कंप्यूटर कई तरह के एल्गोरिदम्स का इस्तेमाल करके अलग अलग साइट्स से आए डेटा को कंबाइन करते हैं। चूँकि टेलीस्कोप पृथ्वी के अलग अलग लोकेशंस में मौजूद होते हैं, ब्लैक होल से आने वाले रेडियो वेव्स भी इनके पास एक साथ नहीं पहुंचते, इसलिए इनके डेटा को प्रोसेस करने के दौरान इनके टाइम डिफरेंस का भी ध्यान रखा जाता है। फाइनली रिजल्टिंग डेटा से हमें ब्लैक होल की तस्वीर मिल जाती है। ब्लैक होल्स की अब तक की सभी तस्वीरें इवेंट होराइजन टेलीस्कोप कोलैबोरेशन ने ली हैं, जो इसी तकनीक का इस्तेमाल करते हैं। उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि इवेंट होराइजन टेलीस्कोप ने ब्लैक होल की तस्वीर कैसे ली। V L B I के बारे में अगर आपको विस्तार से जानना है तो मैं एक वीडियो आपको सजेस्ट करूंगा। हालांकि ये इंग्लिश में है, पर इसमें इस तकनीक को बेहतरीन ढंग से समझाया गया है। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। V L B I तकनीक कैसे काम करती है और एक ब्लैक होल की तस्वीर इससे कैसे ली जाती है, इसे एक उदाहरण से आसानी से समझ सकते हैं। तो आइए इसे समझते हैं। इस वीडियो में मैंने कहा था कि अपनी गैलेक्सी के सेंटर में मौजूद ब्लैक होल की तस्वीर लेने के लिए हमें पृथ्वी जितने बड़े टेलीस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। एक बार को अज्यूम कर लीजिए कि पृथ्वी के हर पार्ट में एक मिरर लगाकर हम इतना बड़ा टेलीस्कोप सचमुच बनाने में कामयाब हो जाते हैं। पृथ्वी पर मौजूद अलग अलग मिरर्स अलग अलग लाइट को कैप्चर करेंगे। इन अलग अलग पिक्चर्स को कंबाइन करने पर हम एक कंप्लीट पिक्चर आसानी से बना पाएंगे। क्या हो अगर हम पृथ्वी पर मौजूद इन ढेर सारे मिरर्स से ज़्यादातर को हटा दें और केवल कुछ मिरर्स को ही अपनी जगह पर रहने दें। जो मिरर्स बाकी रह जाएंगे वो अभी भी लाइट कैप्चर करेंगे, पर हमें कंप्लीट पिक्चर तैयार करने में दिक्कत होगी क्योंकि इनमें कई मिसिंग पीसेस होंगे। बिल्कुल सेम चीज़ ब्लैक होल्स के इमेज लेने के दौरान भी हमें देखने को मिलता है। दरअसल एक ब्लैक होल की इमेज को प्रॉपरली कैप्चर करने के लिए हमारे पास पृथ्वी के आकार का टेलीस्कोप होना चाहिए।
पर असल में हम केवल कुछ टेलीस्कोप्स का ही इस्तेमाल करते हैं जो कि पृथ्वी के अलग अलग हिस्सों में मौजूद होते हैं। यानी कि इन टेलीस्कोप्स से मिले डेटा के आधार पर हम ब्लैक होल के इमेज के केवल कुछ पीसेस को ही क्रिएट कर सकते हैं। पर जब पृथ्वी रोटेट होती है तो इन टेलीस्कोप्स का पोजीशन भी बदल जाता है, जिसके कारण ये ब्लैक होल के दूसरे एरियाज का डेटा कलेक्ट करते हैं। यानी कि इसके डेटा से हम ब्लैक होल के इमेज के कुछ दूसरे एरियाज को भी क्रिएट कर सकते हैं। पर एक ब्लैक होल की कंप्लीट इमेज को हम अब भी क्रिएट नहीं कर सकते, क्योंकि अभी भी इसमें काफ़ी सारे मिसिंग पीसेस रह जाते हैं। इन मिसिंग पीसेस को कंप्यूटर के इमेजिंग एल्गोरिदम से फिल किया जाता है। चूँकि हम पृथ्वी के साइज़ के टेलीस्कोप का इस्तेमाल करने के बजाय केवल कुछ टेलीस्कोप्स का ही इस्तेमाल करते हैं, प्रॉपर डेटा के अभाव में कंप्यूटर के इमेजिंग एल्गोरिदम ब्लैक होल के ऐसे अनगिनत इमेजेस क्रिएट कर देते हैं जो पृथ्वी पर मौजूद हमारे टेलीस्कोप्स द्वारा कैप्चर किए गए डेटा से परफेक्टली कंसिस्टेंट होते हैं। पर एल्गोरिदम द्वारा तैयार किए गए सभी इमेजेस असली इमेजेस जैसे नहीं लगते। कहने का मतलब यह है कि कुछ इमेजेस ऐसे होते हैं जिन्हें देखकर ही आप बता सकते हैं कि ये ब्लैक होल तो बिल्कुल नहीं हो सकता। उदाहरण के लिए, अगर आप एक फुटबॉल की तस्वीर की तलाश कर रहे हैं और आपके सामने ये तीन ब्लरी तस्वीरें हों, तो क्या आप आसानी से ये नहीं बता सकते कि इनमें से कौन सी तस्वीर आपके काम की हो सकती है और कौन सी नहीं? एनीवे, ऐसी तस्वीर जो काम की नहीं होती या अनरीजनेबल होती है, उन्हें दूसरे एल्गोरिदम के ज़रिए हटा दिया जाता है और केवल उन इमेजेस को एक साथ रखा जाता है जो हमारे यूनिवर्स में मौजूद ऑब्जेक्ट्स के जैसे नज़र आते हों। अंत में उस इमेज को चूज़ किया जाता है जो ब्लैक होल के मोस्ट लाइकली इमेज हो सकते हैं। अब यहाँ सवाल ये आता है कि चूंकि हमारे पास ब्लैक होल का काफ़ी कम डेटा होता है और इसका इमेज कंप्यूटर एल्गोरिदम के द्वारा क्रिएट किया जाता है, तो हमें ये कैसे पता चल पाता है कि ये ब्लैक होल की असली तस्वीर है या फिर एल्गोरिदम ने ऐसी तस्वीर बनाई जैसा हम देखना चाहते थे। दरअसल अलग अलग के इमेजेस के फीचर्स अलग अलग होते हैं। सिमुलेशंस चाहे कितने भी रियलिस्टिक क्यों न दिखें, पर हम आसानी से ये बता सकते हैं कि कौन सा इमेज असली है और कौन सा सिमुलेशन से तैयार किया हुआ। हम अपने कंप्यूटर इमेजिंग एल्गोरिदम में अलग अलग काइंड्स के इमेजेस के फीचर्स को इम्पोज करते हैं और फिर देखते हैं कि उनसे हमें किस तरह के इमेजेस मिलते हैं। अगर उनमें से ज़्यादातर इमेजेस एक जैसे नज़र आएँ तो हम कॉन्फिडेंट हो जाते हैं असली इमेज कुछ ऐसी ही दिखेगी। ये ऐसा है जैसे कि विश्व के तीन अलग अलग स्केच आर्टिस्ट को आप किसी इंसान का सेम डिस्क्रिप्शन दो और उन्हें इस इंसान का स्केच बनाने को कहो। अगर उन तीनों के द्वारा बनाए गए स्केच एक जैसे नज़र आएँ तो इसका सीधा सा मतलब ये होगा कि वो इंसान असल में भी लगभग वैसा ही दिखता होगा। उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि ब्लैक होल की तस्वीर कैसे ली गई। आइए अब ये जानते हैं कि Saggitarius A स्टार की इस तस्वीर में क्या है।
मान लीजिए कि ये ब्लैक स्फीयर एक ब्लैक होल का इवेंट होराइजन है, यानी कि कोई भी चीज़ एक बार अगर इसके अंदर चली गई तो फिर वो कभी भी वापस नहीं आ पाती, चाहे वो खुद लाइट ही क्यों ना हो। इस इवेंट होराइजन के रेडियस को श्वार्ट्जचाइल्ड रेडियस कहा जाता है। जैसा कि मैंने पहले ही इस वीडियो में बताया, अगर एक ब्लैक होल के चारों तरफ कुछ मौजूद न हो तो अपने तरफ आने वाले हर तरह के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को एब्जॉर्ब करके वो हमें कम्प्लीटली डार्क दिखेगा, जिस कारण हमारे लिए उसका फोटो लेना कभी भी संभव नहीं हो पाएगा। पर ब्लैक होल्स के चारों तरफ अक्रीशन डिस्क मौजूद होता है, जिसमें डस्ट और गैसेस जैसे मैटर मौजूद होते हैं, जो इसके अंदर समाने से पहले एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर में लगभग लाइट के स्पीड से इसका चक्कर लगा रहे होते हैं। ब्लैक होल्स इसी अक्रीशन डिस्क में मौजूद मैटर को निगलकर समय के साथ बड़ा होता जाता है। पर जैसा कि इस इमेज में आप देख रहे हैं, ये अक्रीशन डिस्क इवेंट होराइजन तक फैला नहीं होता है। तो सवाल ये उठता है कि इवेंट होराइजन के बाहर ये वाइट एरिया क्या है? दरअसल ये inner most stable circular orbit है। नॉन स्पिनिंग ब्लैक होल में ये ऑर्बिट थ्री श्वार्ट्जचाइल्ड रेडियस के बराबर होता है। Sagittarius A star black hole एक स्पिनिंग ब्लैक होल है, पर सिंप्लिसिटी के लिए हम एक नॉन स्पिनिंग ब्लैक होल का उदाहरण ले रहे हैं। तो ये एडिशन इनर मोस्ट ऑर्बिट है। जो भी मैटर इस ऑर्बिट में पहुंच जाता है वो धीरे धीरे ब्लैक होल के अंदर चला जाता है। केवल एक चीज़ है जो इस ऑर्बिट में रहते हुए ब्लैक होल का चक्कर लगा सकती है, और वो है लाइट। क्योंकि लाइट का कोई मास नहीं होता, ये वन पॉइंट फाइव श्वार्ट्जचाइल्ड रेडियस तक के ऑर्बिट में ब्लैक होल का चक्कर लगा सकती है। ये ऑर्बिट किसी भी ओरिएंटेशन में हो सकता है। सिंप्लिसिटी के लिए फोटोन के इस ऑर्बिट को एक सिंपल रिंग से इस तरह से रिप्रेजेंट कर देते हैं। चूंकि फोटोन इस ऑर्बिट में ब्लैक होल का चक्कर लगा रहे होते हैं, अगर आप इस जगह पर मौजूद होते तो सामने देखने पर भी आपको अपना बैक नजर आता। इंटरेस्टिंग बात यह है कि फोटोन का ये ऑर्बिट अनस्टेबल होता है, यानी कि इस ऑर्बिट में मौजूद फोटॉन्स हमेशा के लिए वहाँ मौजूद नहीं रह सकते। या तो वो ब्लैक होल के सिंगुलैरिटी में समा जाते हैं या फिर इस ऑर्बिट से बाहर निकल जाते हैं। अब ब्लैक होल की ये असली तस्वीर लेते हैं और जानते हैं कि इसके बीच में मौजूद ये ब्लैक स्पॉट क्या दर्शा रहा है। क्या ये इवेंट होराइजन है, फोटोन स्फीयर है, इनर मोस्ट ऑर्बिट है, या ये कुछ और है? चलिए जानते हैं। दरअसल ब्लैक होल्स स्पेस टाइम को वॉर्प करते हैं। इसके कारण इनके तरफ आने वाले लाइट रेज को भी इन वॉर्प्ड एरियाज को फॉलो करना पड़ता है, यानी कि ब्लैक होल्स की ग्रेविटी के कारण लाइट रेज को भी अपना रास्ता बदलना पड़ता है। क्या होगा अगर हम ब्लैक होल्स की ओर लाइट रेज शूट करें?
अगर हम फोटोन स्ट्रीम्स को डायरेक्टली ब्लैक होल्स की तरफ शूट करें तो ब्लैक होल सारे फोटॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेगा और हमें कुछ भी नज़र नहीं आएगा। अब मान लीजिए कि हम इन लाइट रेज को फोटोन ऑर्बिट के सर्कमफ्रेंस के डिस्टेंस पर शूट करते हैं, यानी कि वन पॉइंट फाइव श्वार्ज़चाइल्ड रेडियस के डिस्टेंस पर। अनफॉर्चुनेटली इस केस में भी लाइट रेज ब्लैक होल की ग्रेविटी के प्रभाव में आकर उसके द्वारा निगल लिए जाएंगे और एक बार फिर से हमें कुछ नज़र नहीं आएगा। लाइट के रेज ब्लैक होल के द्वारा निगल न लिए जाएं, इसके लिए उन्हें ब्लैक होल से कम से कम दो पॉइंट छह श्वार्ज़चाइल्ड रेडियस की दूरी पर होना होता है, यानी कि ब्लैक होल्स के तरफ आने वाले ऐसे लाइट रेज जो ब्लैक होल से दो पॉइंट छह श्वार्ज़चाइल्ड रेडियस की दूरी पर होते हैं, वो लगभग फोटोन ऑर्बिट के रेडियस के आसपास रहते हुए इवेंट होराइजन के काफ़ी नज़दीक से होते हुए या तो हमेशा के लिए हमसे दूर चले जाते हैं या फिर यू टर्न लेकर हमारे टेलीस्कोप तक पहुंचते हैं। इसी लाइट को हमारे टेलीस्कोप्स कैप्चर करते हैं, जिसके कारण हमें ब्लैक होल के इवेंट होराइजन की इमेज मिल पाती है। पर ब्लैक होल के ओरिजिनल इमेज के बीच में जो ब्लैक स्पॉट हमें नज़र आता है वो इवेंट होराइजन का शेडो होता है, न कि original event horizon. Gravitational lensing के कारण ये शेडो आकार में ओरिजिनल इवेंट होराइजन से दो पॉइंट छह गुना ज़्यादा बड़ा होता है। आपको अगर याद हो तो M eighty seven star black hole वाले इमेज में केवल एक ब्लॉब मौजूद था, जबकि Saggitarius A स्टार वाले ब्लैक होल में तीन ब्लॉब्स नज़र आ रहे हैं। तो अगला सवाल ये है कि इस इमेज में ये तीन ब्लॉब्स क्या हैं और इनमें से दूसरे के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा चमकीला क्यों है। अक्रीशन डिस्क के बारे में तो आप जान ही चुके हैं। आप ये भी जानते हैं कि अक्रीशन डिस्क का वो भाग ज़्यादा चमकता है जहाँ गैसेज और डस्ट की मात्रा ज़्यादा होती है। इन्हें हम हॉटस्पॉट कहते हैं क्योंकि ये ज़्यादा चमकीले होते हैं, जिसके कारण इन्हें ऑब्जर्व करना हमारे लिए ज़्यादा आसान होता है। अगर Saggitarius A स्टार की बात करें तो ये M eighty seven star black hole के मुकाबले काफ़ी छोटा है। इस कारण इसके अक्रीशन डिस्क में चक्कर लगाने वाले डस्ट एंड गैसेस भी ज़्यादा तेज़ गति से इसमें मूव कर रहे हैं। ये हॉटस्पॉट्स एक घंटे से कम समय में ही इस ब्लैक होल का चक्कर लगा लेते हैं। इसके कारण इसे ऑब्जर्व करना हमारे लिए बेहद ही मुश्किल होता है। ऐसे में अगर तीन रात अगर आप इस ब्लैक होल की तस्वीर लेने की कोशिश करें तो तीनों बार ये हॉटस्पॉट आपको अलग-अलग जगह पर नज़र आएगा, क्योंकि तब तक इसका पोजीशन बदल चुका होगा। सालों तक ऐसी तस्वीरें लेने के बाद जब उन्हें एवरेज किया गया तो हमें ये इमेज मिला। चलिए अब ये जानते हैं कि इन तीनों ब्लॉब्स में एक ज़्यादा चमकीला क्यों है।
दरअसल ऐसा डॉपलर बीमिंग के कारण है। ये हमें ऐसा नज़र इसलिए आ रहा है क्योंकि इस ब्लैक होल को हम टॉप डाउन व्यू में नहीं देख रहे हैं। अगर हम इसे टॉप डाउन व्यू में देखते हैं तो इसका अक्रीशन डिस्क हमें कुछ ऐसा नज़र आता। इस ब्लैक होल को हम उस एंगल से देख रहे हैं जिसमें इसका अक्रीशन डिस्क हमारे पॉइंट ऑफ व्यू के परपेंडिकुलर है। हमें जो नज़र आ रहा है वो इसके अक्रीशन डिस्क का फ्रंट और बैक एरिया है। कोई भी लाइट सोर्स जब हमारी तरफ आता है तो वो हमें ज़्यादा चमकीला नज़र आता है, वहीं जब वो हमसे दूर जाता है तो कम चमकीला नज़र आता है। तो अक्रीशन डिस्क का जो एरिया फोटो खींचने के समय ब्लैक होल के सामने आ रहा था वो हमें ज़्यादा चमकीला नज़र आ रहा है, जबकि जो एरिया इसके पीछे जा रहा था वो हमें कम चमकीला नज़र आ रहा है। अगर आपने गौर किया होगा तो आप पाएंगे कि ये image M eighty seven star black hole से ज़्यादा ब्लरी भी है। ऐसा भी इसलिए ही है M eighty seven star black hole से काफ़ी ज़्यादा छोटा है, जिसके कारण इसके अक्रीशन डिस्क में होने वाले मूवमेंट को ट्रैक करना भी ज़्यादा मुश्किल होता है। अगला सवाल ये आता है कि इस इमेज का कलर ऑरेंज क्यों है। जैसा कि मैंने इस वीडियो में पहले ही बताया, इस ब्लैक होल का इमेज विजिबल लाइट में नहीं बल्कि रेडियो वेव के मदद से बनाया गया है, तो इसका raw image almost black and white colour का रहा होगा, पर इसे व्यूअर्स के लिए इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इसे ऑरेंज कलर दे दिया गया है। वैसे भी आमतौर पर लाइट को हम ऑरेंज कलर से ही रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए ऐसा कलर देने से हम आसानी से ये समझ सकते हैं कि इसमें चमकीला पार्ट कौन सा है और डार्क वाला पार्ट कौन सा। वरना वैज्ञानिक अगर चाहते तो इसे किसी भी कलर से रिप्रेजेंट कर सकते थे, जैसे कि ऐसा या फिर ऐसा। इसमें भी कुछ गलत नहीं होता, पर हमारे लिए ऐसे इमेजेस को देखना अनइंटरेस्टिंग और अजीब लगता। चलिए अब जानते हैं कि ब्लैक होल्स का ये इमेज स्पेशल क्यों है। अभी तक हमने दो ब्लैक होल्स की तस्वीर ली है, जिसमें पहला एम एटी सेवन स्टार है जबकि दूसरा है Saggitarius A स्टार। ये दोनों ब्लैक होल्स साइज और मास में भी एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं और पृथ्वी से उनकी दूरी भी अलग अलग है। पर इसके बावजूद जब हम इन दोनों के इमेजेस को देखते हैं तो ये पाते हैं कि दोनों इमेज लगभग एक जैसे ही हैं। इनके रिंग का साइज भी आइंस्टाइन के जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के प्रेडिक्शन से मैच खाता है, जिसका ये मतलब हुआ कि आइंस्टाइन की जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी एक बार फिर से सही साबित हुई है। अगर ब्लैक होल्स में हमें किसी तरह के डिफरेंसेस देखने को मिले तो वो केवल उनके अराउंड चक्कर लगाने वाले मटेरियल्स के डिफरेंसेस के कारण होगा। सुपरमैसिव ब्लैक होल के स्केल में Saggitarius A स्टार एक छोटा ब्लैक होल है, जबकि एम एटी सेवन एक बड़ा ब्लैक होल है। इन दोनों को हमने स्टडी कर लिया है।
जिसका मतलब ये हुआ कि हमें ये भी जानकारी है कि ग्रेविटी इन दो तरह के एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में किस तरह से काम करता है। कम टेलीस्कोप्स की मौजूदगी के कारण फिलहाल हमें जो ब्लैक होल्स के इमेजेस मिले हैं वो ऑलमोस्ट ब्लरी हैं, पर इवेंट होराइजन टेलीस्कोप के नेटवर्क में जैसे जैसे और टेलीस्कोप्स ऐड होते जाएंगे हमें ब्लैक होल्स के और क्लियर और इम्प्रेसिव इमेजेस मिलते जाएंगे, जिनकी मदद से भविष्य में हम इन बीस्ट्स को और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। काफ़ी सारे लोग कमेंट्स में हमसे पूछते हैं कि एक ब्लैक होल हमें इंटरस्टेलर फिल्म में दिखाए गए ब्लैक होल की तरह कैसे दिखता है। यूँ तो इसे एक्सप्लेन करने के लिए एक सेपरेट वीडियो की ज़रूरत होगी, पर चलिए इस सवाल का जवाब शॉर्ट में दिए चलते हैं। सबसे पहली बात यह है कि इस ब्लैक होल और इस ब्लैक होल में कोई भी अंतर नहीं है, यानी कि ये दोनों एक ही हैं। अंतर है तो बस उन्हें देखने के एंगल का। इसके अक्रीशन डिस्क को अगर हम टॉप डाउन व्यू में देखें तो एक ब्लैक होल हमें ऐसा दिखेगा। वहीं हमारा व्यू अगर इसके अक्रीशन डिस्क के अगर परपेंडिकुलर हो तो एक ब्लैक होल हमें कुछ ऐसा नज़र आता है, यानी कि इंटरस्टेलर के ब्लैक होल के जैसा। इसमें कौन से पार्ट क्या होते हैं ये आप इस इमेज को देखकर आसानी से समझ सकते हैं। तो वीडियो को थोड़ा पॉज कर लीजिए और मार्क किए गए हर पॉइंट को ध्यान से पढ़िए। उम्मीद है कि आप सब कुछ समझ जाएंगे, पर अगर ना समझ पाएँ तो कमेंट में हमें बताइए। अगर आप कहेंगे तो हम इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बनाकर इसके हर पहलू को आपसे रूबरू करवा देंगे। दोस्तों, आज की इस एपिसोड में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि इसमें आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इसे दूसरों के साथ शेयर भी करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, इस चैनल को और बेहतर बनाने में आप हमारी मदद कर सकते हैं स्क्रीन पर दिए गए लिंक्स के ज़रिए डोनेट करके। हम उन सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने हमें इवन एक रुपये भी डोनेट किया। तो दोस्तों, आपसे जल्द मुलाकात होगी विज्ञान के एक और टॉपिक के साथ अगले एपिसोड में। तब तक के लिए धन्यवाद।